जहीं दोस्तों, नमस्कार, मैं मिन्टुकमान, डबलू एसी, खिजगल अचेडमी से, आज एक कटेग्री के बारें बात करेंगे, उसका कटाफ कितना जगेगा, होन आप लोग का बहुता है, इसी में बना दे रहा हूं, आप इस से समझ जाइए, कि आपका कटाफ कितना जग कितना जाएगा, तो चलिए, बोड पे, देखिए दोस्तों, दोर के बारें तो पता है आपको, कितना में दढ़िएगा, तो कितना अंत मिलेगा, ये आपको बताने वाली बात नहीं है, आगे बात करते हैं, आपके, कटप के बारें, देखिए, जो लड़के पास पास जाएगा, एक बार वीडियो पूरें, देख लें, उसके बद आपको खुद पता लग जाएगा, जिनको उमीद है कि हमारा कटप बन जाएगा, वो भी मैंने वहां से देखने के बाद चड़ा दे रहा हूं, चलिए बात करते हैं, देखिए, जो लड़का दौर में पास संक लाया है, और चार पिस्ट आठ इंज हाल जंग कर गया, यानि कि 21 संक, ठीक है, और 17-18 पिस बोला फिर्टिया, यानि कि 13 जो समझे, उनका चोंगन टोटो होड़ा, उनका मेरिट नहीं बनेगा, जो चोंगन के बाद 62 नमर लाया है, उनका भी मेरिट नहीं बनेगा, 62 के अपना मर लाया है, वीस में दवर में वीस अंक, एक वी अंक आपका गोला मिल, हाई जोंग में चार फिट आठीज, और 25 अंक गोला मिल लिए, उनका मेरिट नहीं बनने वाला, और कैसे नहीं बनेगा भाई, आपको उम्वो भी समझा देंगा, पहले कट अब चल लिए, उ यानि कि पास्टिक प्लस फान गया, और 25 अंक गोला मिल लिए, यानि कि 70, ये आपका सबसे लो रानेवा है, ये हाई 70, इनका मेरित बनना ही बनना है, तो है है, चल ये नेक्स्ट बात करते हैं, जिनोंने दौर में 30 नंबर ले लिए, चार फिट उसने पास किया, 13 अंक, औ वो अभी निश्चिंद्र है, उनका मेरित बनने के कदार पर, यानि कि बोर्डर पर है, आभी सकता है, ना ही भी आ सकता है, 68 वाले, और किस्मत अच्छा होगा, तो उनका आना तो ये है, चले फिर बात करते हैं, जिनोंने 300 दौर में ले लिए, 17 नमर हाई जंप ले यानि क चार फिट चार इंच कर दें, और गोला 25 फेक दें, यानि कि टोटल बहत तर, इनका मेरित बनना तो ये है, किसी भी हाल में इनका मेरित बनेगा, चले उसके आगे बात करते हैं, जो जोर में 300 ले लिए, चार फिट 8 इंच हाई जंप कर लिए, और 25 नमर गोला में ले लिए वो टोटल हो जागा इनका 76, और इनका जैसा ही 76 हुआ, ये जेनरल में चले जाएंगे, याद रखिये, अगर ये 76 जो भी लाया है इस डव्यू से, ये जेनरल में इनका जाना तो यह है, उससे दे जाने दिख लिए, अगर चार फिट पास कर गया, और 29 यानिकी चार फिट आठ इंच, हाई जंबर लिये, टोटल 75, ये EWAC रहेंगे, ये EWAC रहेंगे, यानि कि आपका सबसे लोग कितना जाएगा, EWAC, 70, अगर सबसे हाईस कितना जाएगा, 75, ये लोग का मेरिट बनना ताय है EWAC में, और जो ये और सट वाले हैं, ये बोर्डर पे हैं, और सट वाले, इनका रिजॉल्ट आना ताय, ताय बतलब कितना है, 50-50 परचेंट, अब चलिए आपका बात करते हैं, क्या भाईया बता दिया ये, सतर से पंचाता रिपर कोटर और अनफेट भी आ सकता है, तो क्या इसे, चलिए आपको बताएं, देखें, इसे टोटल सीटों के संखें कितनी आपकी, 842, एकुरेट यही है, और वहाई इसे फिमल का 35 परसेंट अर अच्छा हुआ, तो 35 परसेंट निकाले कितना हुआ, 294 महिलाओं का हुआ, 294 महिलाओं का हुआ, टोटल कितना बताएं, इसे पूर इसका सीट, 548, 548 के 5 परसेंट निकाले का दिया होगा न, तब 548 के 5 परसेंट निकाले किता दिया, 2740, इसका लड़का है, फिजिकल में पहुच है, 2740 में, 50% ही लड़का दोर में रहा है, सब कुछ पास करने के बाप देख रहे हैं, एक दिन में 1600 लड़का बुला है, तेरह सो पहुच रहे है, 802, 801, 805 यही पास हो रहे है, तो आपका उसका 50 परसेंट निकाले कालेगा, कितन 3770, 3070, और 1370 में से कितना का मेरिट पराना है, 548 का, अब 58, रह चोटेंट कितने है, 822, जो मेरिट सनमी बने, यह पासवाड़ता इस सब से लोग होगए है, यह सबसे लोग हो गए यह जो 548 है इस सबसे लोग हो गए इनका कॉटफ यही न जाएगा भाई कि सबसेंद से पचाहत्तर और यह आपका अंसर्ट वाला भी गूर जाएगा एक इस समय किस समय जब 1160 करें था उस समय मत इस नहीं था ओबी सी का को अपता बहुत तर नमर था उस समय आपके दोस्तोस कोई भी है उनसे पूछ लेगा वह ज्वाइन कर लिए कि बहुत तर का इस समय ओबी सी का चार नमर इस तरा जाएगा चीहत्तर सबसे कर अब बोलें कि भाई चीहत्तर आप जेनरल के बढ़ें तो उन लर्कों का जिर्ण ने ओबी सी कटेग्री में फरन भरा है उमर में छूट ले रखा है वह अपने कटेग्री नहीं रह जाएग अब बाकी सब जनर अब यह 822 है उसमें से यह भी तो है चोंवन बासट च्छासट वाल लड़के हैं चोंवन बासट च्छासट यह तो लड़के हैं छटने वाले 822 में आइसमें वह भी तो हैं जिनोंने 76 नमर बना किया यह 766 वाले चोले यह पांस और तालीश सीथ का कॉट अपका जाएगा सबसे कम सत्तर सबसे अधिक 75 यानि कि 6 तर के नीचे इसमें से कुछ और सथ नमर वाले बच्चे हैं जिनका एक मेडिक बनना तो है अगर चैनल अच्छा लगा है अमारी बाते अच्छी लगी कॉट अ और आहा रिजॉंट के बारे में तो यह आपका अभी वर्ती आर्टरी को खत्तम होगा इसके बाद एक और डाटा चढ़ा देंगे फिर आपको हम बता लेंगे आपका रिजॉंट को बाने पला है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और स्रेयर करें और कोई भी स समस्या तो आप हमारे नमर पर कॉल कर सकते हैं जहीं नम्र